नमस्कार दोस्तों, welcome back to piping engineers. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं piping systems के बारे में। दोस्तों, बात करेंगे कि piping systems क्या होते हैं, कैसे एक पाइप से दूसरे पाइप को हम कनेक्ट करते हैं और उसमें फ्लूइड का ट्रांसफ़र करते हैं, उनके बीच में क्या-क्या फिटिंग्स होती हैं, क्या वॉल्स होते हैं। सो बेसिकली एक ओवरऑल पिक्चर देने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में piping system के बारे में। तो दोस्तों, आगे की वीडियोस के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। सो आइए बढ़ते हैं हम आज की लर्निंग जर्नी की तरफ और जानते हैं piping systems के बारे में। सो दोस्तों, हमारा piping system क्या होता है? आप सब लोग जो मेरा ये वीडियो देख रहे होंगे, आप सब लोग piping लाइन से संबंधित होंगे या फिर piping system के बारे में जानते होंगे। सो दोस्तों, बेसिकली एक piping system की डेफिनेशन क्या होती है, ये इंटरव्यू का सवाल भी है। सो piping system एक ऐसा सिस्टम होता है जो हम इंस्टॉल करते हैं to convey fluids required for chemical processes और अदर ऑपरेशनल प्रोसेसेस और between the equipment and end users. So इनके बीच में पाइप हम लोग यूज़ करते हैं ताकि हमारा फ्लूइड एक जगह से दूसरी जगह पे हम मूव कर सकें। तो ये जो piping system है, ये हम एल्बोस की मदद से, वॉल्स की मदद से, फिटिंग्स की मदद से या फिर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स की वजह मदद से जोड़ते हैं और अपने फ्लूइड को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट करते हैं। सो दोस्तों, piping components क्या होते हैं? सो बेसिकली piping components वो कंपोनेंट्स होते हैं जो कि पूरे सिस्टम को जब जोड़ जोड़ दिए जाते हैं एक सिस्टमेटिक तरीके से, वो पूरे सिस्टम को एक अच्छी चीज़ बना देते हैं जिससे हम एक एक जगह से दूसरी जगह में फ्लूइड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो piping system में दोस्तों आपके पाइप होते हैं, फिटिंग्स होते हैं, फ्लेंजीज होते हैं, गैस्केट होते हैं, बोल्ट होते हैं, वॉल होते हैं और other expansion devices like expansion joint होते हैं, आपके फ्लेक्सिबल जॉइंट्स होते हैं, प्रेशर होसेज होते हैं, ट्रैप्स, स्ट्रेनर्स। सो जिन भी चीज़ों का आप piping करते वक्त बीओक्यू निकालते हैं, वह सब चीज़ें piping system का पार्ट होती है। जब यह चीज़ें सिस्टमेटिक तरीके से जोड़ दी जाती हैं, तब ये एक piping system बना पाती हैं और हमारे सिस्टम को एक जगह से दूसरी जगह फ्लूइड करने में, कन्वे करने में मदद करती हैं। सो, दोस्तों, बेसिक डेफिनेशन पाइप क्या होता है? पाइप एक राउंड ट्यूबुलर होता है दोस्तों, जो कि डिस्ट्रीब्यूट करता है फ्लूइड और गैसेस को। पाइप को हम डेजिग्नेट करते हैं नॉमिनल पाइप साइज से और ये नॉमिनल पाइप साइज एक रफ इंडिकेशन होता है हमारे पाइप साइज का। हमारी एक डिटेल्ड वीडियो है नॉमिनल पाइप साइज के बारे में, आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो पाइप्स कैसे बनते हैं दोस्तों? पाइप्स को बनने के तरीके में पाइप्स को हम दो तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है उनके मैन्युफैक्चरिंग के तरीके से हिसाब से कि किस तरीके से पाइप मैन्युफैक्चर किया जाता है। आपने piping मटेरियल स्पेसिफिकेशन में जनरली देखा होगा लिखा हुआ कि पाइप को कौन सा पाइप आपको लेना है, तो मैन्युफैक्चरिंग का तरीका भी उसमें मेंशन किया जाता है। और दूसरा होता है एप्लीकेशन और यूज़ के लिए कि किस तरीके की एप्लीकेशन में हम पाइप को यूज़ करने वाले हैं। सो मैन्युफैक्चरिंग में दोस्तों सीमलेस पाइप आपने सुना होगा, हाई प्रेशर सर्विसेज जैसे टेम्प जैसे स्टीम वगैरह में हम लोग सीमलेस पाइप का इस्तेमाल करते हैं। तो सीमलेस पाइप कैसे मैन्युफैक्चर होते हैं? यह होते हैं दोस्तों ड्राइंग और एक्सट्रूजन प्रोसेस से, क्योंकि इनको अगर आपने सीमलेस पाइप को देखा होगा इसमें कोई भी वेल्ड अवेलेबल नहीं होता है। तो यह जो यह जो पाइप्स होते हैं ये हम एक्सट्रूजन या ड्राइंग प्रोसेस की मदद से बनाते हैं। नेक्स्ट पाइप जो होता है वो ई आर डब्ल्यू होता है। सीमलेस पाइप और ई आर डब्ल्यू पाइप का अपना इंपॉर्टेंट स्टैंड है इंडस्ट्री में और इम्पोर्टेंस है अपनी अपनी। ई आर डब्ल्यू पाइप्स दोस्तों इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस वेल्डेड पाइप्स होते हैं और यह इंडस्ट्री में बहुत सारे बहुत ज़्यादा यूज होते हैं, जो कि लॉन्गिट्यूडनली वेल्ड जो होता है पाइप के अलोंग इट्स लेंथ होता है और वो लॉन्गिट्यूडनल वेल्ड जिसकी मदद से पाइप को प्रिपेयर किया जाता है। तो ई आर डब्ल्यू इसलिए बोलते हैं क्योंकि electric resistance welded welding process से पाइप का मैन्युफैक्चर होता है। नेक्स्ट होते हैं ई एफ डब्ल्यू पाइप्स। बहुत ही कम क्वांटिटी में हम ई एफ डब्ल्यू पाइप्स का भी यूज करते हैं। बेसिकली स्पेशलाइज्ड सर्विस के लिए कुछ पाइप्स को यूज किया जाता है। So E F W stands for your electric fusion welding. So electric fusion welding process से जिन पाइप्स का मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है या निर्माण किया जाता है दोस्तों, वो उनको बोला जाता है ई एफ डब्ल्यू। सो यह पाइप्स की क्लासिफिकेशन हो गई है based on your manufacturing. Moving on to the next slide दोस्तों। So based on the application, based on application pipe तीन तरीके के होते हैं। पहला होता है प्रेशर पाइप और प्रोसेस पाइप, जो कि हम हमारी जो Piping System है जिसमें हम यूज करते हैं। नेक्स्ट होता है आपका लाइन पाइप, तीसरा होता है आपका structural pipe. So process pipe क्या हो दोस्तों, वो होता है प्रोसेस पाइप जो कि which are subjected to fluid pressure और टेम्परेचर, जो कि हमारे सिस्टम में मान लीजिए जब हम फ्लूइड एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं तो हमारे फ्लूइड का प्रेशर भी होता है, टेम्परेचर भी होता है। तो जो फ्लूइड प्रेशर है वो इंटरनल भी हो सकता है, क्योंकि फ्लूइड मूव करेगा तो फ्लूइड में इंटरनल प्रेशर रहेगा, और एक्सटर्नल भी हो सकता है। जैसे हम जैकेटेड करते हैं पाइप को, स्टीम जैकेटिंग वगैरह करते हैं, तो दोनों जो प्रेशर्स को सह सके उनको बोलते हैं हम प्रेशर पाइप्स। नेक्स्ट होता है दोस्तों लाइन पाइप्स। लाइन पाइप्स भी प्रेशर पाइप की तरह ही होता है और यह भी फ्लूइड को एक जगह से दूसरी जगह कन्वे करने में या मूव करने में मदद करता है। यह भी फ्लूइड प्रेशर इनको जो लगता है, इनके ऊपर फ्लूइड प्रेशर लगता है। तो this these are generally not subjected to high temperatures. मान लीजिए अगर आपको कहीं वाटर मूव कराना है तो वहाँ पे हम लाइन पाइप यूज करते हैं, और स्टीम मूव कराना है तो हम वहाँ पे प्रेशर पाइप्स के लिए जाते हैं। थर्ड होता है दोस्तों स्ट्रक्चरल पाइप्स। तो structural pipes convey fluid convey करने के लिए हम मदद यूज नहीं करते हैं, लेकिन स्ट्रक्चरल पाइप्स को जैसे आपने हैंड रेल्स देखे होंगे, कॉलम्स देखे होंगे, स्लीव्स देखे होंगे, तो जहाँ पे स्ट्रक्चर हम लोगों को हमारे कंपोनेंट्स को सपोर्ट करने के लिए या सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए जो पाइप्स लगे होते हैं दोस्तों, वो स्ट्रक्चरल पाइप्स होते हैं। सो यह एप्लीकेशन के तौर पे पाइप्स का कैटेगराइजेशन होता है, एक मैन्युफैक्चरिंग के तौर पे होता है, एक एप्लीकेशन के तौर पे होता है। सो आइए बढ़ते हैं हम अगली स्लाइड की तरफ और जानते हैं उसमें क्या है।
सो, दोस्तों इस स्लाइड में हमने piping components के बारे में एक बहुत ही हल्का सा ओवरव्यू रखा हुआ है। इन सब टॉपिक्स के ऊपर हमारी डिटेल वीडियोस हैं, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे जाके। सो, सबसे पहले दोस्तों होते हैं फिटिंग्स। सो पाइप को आपको मोड़ना भी पड़ेगा 90 डिग्री, 45 डिग्री एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। तो उन सब चीज़ों को जो हमारा सिस्टम है वो कंप्लीट कैसे होता है, फिटिंग्स की मदद से होता है दोस्तों। सो फिटिंग piping system को कंप्लीट करने के लिए या फिर डायरेक्शन चेंज करने के लिए यूज़ की जाती है। आपको डायरेक्शन चेंज करनी है या फिर ब्रांचिंग करनी है दोस्तों, या फिर पाइप डायमीटर चेंज करना है, तो what we use, we use fittings. So we use fittings. तो यह पाइप जो है फिटिंग्स की मदद से हम ज्वाइन करते हैं। सो बेसिकली फिटिंग्स तीन तरीके की होती हैं उनके एंड कनेक्शन टाइप के हिसाब से। एक होता है बट वेल्डेड, बट वेल्डेड जिनकी फिटिंग्स के एंड बट वेल्डिंग से हम जोड़ सकते हैं, उन्हें बोलते हैं बट वेल्डेड फिटिंग्स। नेक्स्ट होता है दोस्तों स्क्रूड फिटिंग्स, जो कि स्क्रू की मदद से या थ्रेड की मदद से हम जोड़ सकते हैं, उनको बोलते हैं स्क्रूड फिटिंग्स। नेक्स्ट होता है सॉकेट वेल्डेड फिटिंग्स। यह सॉकेट वेल्डेड फिटिंग्स का एग्जांपल है, यह बट वेल्डेड है, यह स्क्रूड है। तो जिनमें सॉकेट बनी होती है, सॉकेट में हम पाइप को घुसा सकते हैं और ऊपर वाले हिस्से पे वेल्ड कर सकते हैं, उनको बोलते हैं हम सॉकेट वेल्डेड फिटिंग्स। फिटिंग्स एग्जांपल आप सब लोग जानते हैं, एल्बोज, reducers, इक्वलिटी, अनइक्वलिटी, यह सब फिटिंग्स के एग्जांपल होते हैं। नेक्स्ट होता है दोस्तों फ्लेंज। अब एक पाइप को अगर आपको दूसरे पाइप से जोड़ना है, क्योंकि पाइप्स की जो लेंथ होती है वो स्टैंडर्ड 6 मीटर लेंथ में आते हैं, तो एक पाइप को दूसरे पाइप की मदद से हम कैसे जोड़ते हैं, फ्लेंज की मदद से। तो फ्लेंज एक फिटिंग है जो कि एक पाइप को दूसरे पाइप से कनेक्ट करता है। ये जो फ्लेंज होते हैं दोस्तों, ये वेल्डेड भी हो सकते हैं जो कि पाइप के पोर्शन पे वेल्ड हो जाएँ, या फिर थ्रेडेड भी हो सकते हैं जो कि पेरेंट पाइप पे थ्रेड कटा होगा और उसके ऊपर ये फ्लेंज चढ़ जाएगा। So these these flanges are joined with the help of nuts and bolts. मतलब दोनों पाइप्स के जो फ्लेंजेस हैं उनको हम नट और बोल्ट की मदद से जोड़ते हैं। तो ये हो गया फ्लेंजेस। अगला है दोस्तों वाल्व। वाल्व एक फिटिंग है, बट वाल्व सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है piping system का, आप सब जानते होंगे। कभी भी मेरे को जो फ्लूइड है मेरे को वो कभी बंद करने की आवश्यकता पड़ सकती है, कभी मेरे को उसको फ्लूइड का फ्लो कंट्रोल करना पड़ सकता है। तो जहाँ पे मेरे को आइसोलेशन या फिर फ्लो कंट्रोल करना है वहाँ पे दोस्तों वॉल्व लगाया जाता है। सो वॉल्व को हम ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं, फिर पार्शियली ऑब्स्ट्रक्ट कर सकते हैं। सो वॉल्व भी एक फिटिंग है और हमारे piping system का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। इनके बिना मेरा piping system अधूरा होगा और मेरा सिस्टम डिजायर्ड फ्लो वगैरह नहीं दे पाएगा। सो वॉल्व भी एक piping कंपोनेंट है। दोस्तों एक कंपोनेंट है स्ट्रेनर, वैसे ही कवर किया हुआ है। स्ट्रेनर्स बेसिकली क्या होते हैं, ये सॉलिड पार्टिकल्स पंप्स में आपने लगे हुए देखे होंगे, या फिर जहाँ पे आप चाहते हो कि सिस्टम में आपके गंदगी है और वो कम गंदगी आप अपने मैकेनिकल कंपोनेंट्स में नहीं जाने देना चाहते हो, तो वहाँ पे दोस्तों हम स्ट्रेनर्स का उपयोग करते हैं। सो स्ट्रेनर भी एक आपका piping कंपोनेंट है। और ये कुछ बेसिक्स हैं piping components के बारे में, इन सब के बारे में डिटेल्ड वीडियोस हैं जैसे मैंने पहले भी बताया हमारे चैनल के ऊपर। बढ़ते हैं अगली स्लाइड की तरफ दोस्तों।
यह मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है जस्ट आपको समझाने के लिए कि piping कंपोनेंट कैसा होता है। सो, दोस्तों एक रफ कंपोनेंट है, मान लीजिए एक टैंक है, उसको हमें दूसरे टैंक से जोड़ना है। आप लोग तो बड़े इंजीनियर्स हैं तो मे बी इससे कॉम्प्लेक्स सिस्टम करते हैं, लेकिन समझाने के लिए सबसे बेसिक चीज़ ली जाती है और बेसिक चीज़ ही मैंने ली हुई है। सो टैंक इज फ्रॉम एक टैंक से दूसरे टैंक को मेरे को सिस्टम को जोड़ना है दोस्तों। तो इसमें आप देख पाएंगे ड्रेन जहाँ पे लगा हुआ है मेरा एक पाइप लगा हुआ है और उसके आगे मैंने ब्लाइंड फ्लेंज लगाया हुआ है। So this is one part. उसके बाद एक पाइप को दूसरे पाइप से जोड़ने के लिए दोस्तों मैंने गेट वॉल्व का उपयोग किया हुआ है। मतलब अगर मेरे को इस टैंक को ऑन ऑफ करना होगा तो यह जो गेट वॉल्व है यह टैंक को आइसोलेट करने में मेरी मदद करेगा। टैंक का मुझे प्रेशर जानना है इसलिए मैंने प्रेशर गेज दिया हुआ है। कितना फ्लो मेरा मूव हो रहा है इसलिए मैंने फ्लूइड फ्लो ट्रांसमीटर दिया हुआ है। सपोज कीजिए जो मेरा पाइप, ये जो मेरा टैंक वन है इसकी हाइट ज़्यादा है और टैंक टू की हाइट कम है। तो जब मैं पाइप को ऊपर से नीचे ड्रॉप करूंगा और उसकी डायरेक्शन चेंज करूंगा, मैंने आपको क्या बताया था, तो हम एल्बोस का यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैंने 90 डिग्री एल्बो लगाई हुई है, यहाँ पे भी मैंने 90 डिग्री एल्बो डायरेक्शन चेंज करने के लिए लगाई हुई है। और उन दोनों 90 डिग्री एल्बोस को मैंने एक पाइप की मदद से या स्पूल की मदद से जोड़ा हुआ है। तो उसके बाद आगे चलते हैं दोस्तों। आप सपोज कीजिए कि इस पाइप टैंक वन में जो मेरा नोजल साइज था वो बड़ा था और टैंक टू में मेरा नोजल साइज छोटा था। अब बड़े से छोटे नोजल साइज को जोड़ने के लिए हम क्या यूज करते हैं दोस्तों, रिड्यूसर। तो मैंने पाइप साइज को रिड्यूस करने के लिए एक रिड्यूसर नाम की फिटिंग का यूज किया हुआ है और यह रिड्यूसर मैंने टैंक टू के नोजल साइज के अकॉर्डिंग लिया है। आगे फिर पाइप गया दोस्तों। अब मैं चाहता हूं कि मेरे को आगे फ्यूचर में भी एक्सपेंशन करना है तो मैंने इक्वल टी लगाया और इक्वल टी लगाने के बाद एक सिरे एक एंड को मैंने ब्लाइंड फ्लेंज से जोड़ के बंद कर दिया और दूसरे दूसरे वाले टी से मैंने टैंक टू को कनेक्ट कर दिया और बीच में अगेन मैंने एक वॉल दिया है। यह वॉल क्या काम करेगा, आइसोलेशन पर्पस के लिए मैंने दिया हुआ है। तो दोस्तों ये बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल था एक piping system का। बहुत कॉम्प्लेक्स piping सिस्टम्स होते हैं, आप सब इंडस्ट्री में जानते हैं। सो आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा और piping system के बेसिक्स के बारे में जाना होगा। तो दोस्तों आगे की वीडियोस के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video. Thanks a lot.